पहले तो मैं आपको बहुत-बहुत साधुबाद दूँगा कि आपने विधायक जी कह करके मुझे संबोधित किया इस तो और आपके जिसको कहते हैं बाणी में सरस्वति का विराज करें और मैं वाकी जो आप जानकारी चाहते हों आप पूँच सकते हैं देखे महंगाई के मुद्दे पर भाधिपा को महंगाई चाट गई एक दम जिस तरह से आम जनता परिशान है 200 रूपए किलो तेल और सोचिए जब 60 रूपए में सरकार चली गई कांग्रेस की तब यही लोग चिलाते थे आज यही लोग 200 रूपए में डीजल और पेट्रोल बेच रहे हैं इनको नहीं दिख रहा है इनको क्या है कि विसेश घरानों को विसेश चीजों को प्रमोट करना है आम जनता मरें इनसे क्या मतलब है यह तो याईपी लोग है भारतिये जनता पार्टी एक उच्छ बर्ग के रूप में जो है जो क्या कह सकते हैं आपकी धना घरानों की एक फोज के रूप में काम कर रही है और निश्चित तोर पर हर जगे जिस तरह से प्राइवेट में सेक्टर में सब फेक दिया जा रहा है यही लोग कभी राष्ट की दुखाई दे करके इस बात को कहते थे कि आज सब प्राइवेट कांग्रेस कर रही है आज उ 2022 में बहनकुमारी मयोती जब आएंगी तो हम लोग जितना प्रदेश में राहत संभव है के इंदर सरकार के बावजूद भी उतनी राहत कम करके और महंगाई को कम करेंगे देखिए वैक्सीन तो उन्होंने लगाई दिया को चहें जिस भी तरीके से वैक्सीन लगाना सरकार का काम है यह बहुत बड़ी महामारी थी और इसमें कोई हमारे टैक्स का पैसा है और आम जनता की सुरक्षा के लिए लग रहा इसमें मुखमंत्री और प्रधानमंत्री कहां से लगा रहा है यह सब गलत बाते हैं हां मुखमंत्री यह कह सकते हैं कि अगली बार आऊंगा तो बुल्डोजर चलो आऊंगा विकास की बात नहीं अरे यह तो इसके लिए सरकार क्या यह तो हजारों पुरान बार लोग कहे चुके किस तरह से मौत हुई है कोई ऐसा बैक्ति नहीं बचा जिसके जिसने अपना कोई ना खोया हो लेकिन सरकार जूट बोलती है जूट जूट और जूमले कि सरकार है उसमें का करना हम लोग को इसके लिए कोई सफाई नहीं देनी है हाँ आने वाला समय निश्चित तोर पर सुखद होने वाला है इसलिए 2022 में बहन कुमारी मायवती मुखमंत्री होने वाला है केवल समरस्ता के साथ विकास हर आदमी को एक सुरूप में देख करके कहीं बिना भेदभाव के बिना जात्पांत के भेदभाव के जहां जिस तरह की कमिया है उन कमियों को मैं नोट किया हूं मैं दौर दौर पे पहुंच चुका हूं हमारा एक डेढ़ महीने पहले से टिक पहुंच चुका हूं और आज के जो लोग आ रहे हैं अगर 442 बूतों पर पहुंच जाएं एक घंटे एक बूत पर देंगे तो और दस घंटे और प्रदिन काम करें तो उनको 44 दिन का समय लगेगा यह लोग खाली जुमलों के उस पर आज सोचो कि भारती जनता पार्टी जैसे आज प्रत्यासी नहीं दे पा रही है जो आए वो भाग जा रहे हैं तो निश्टी तो उनको एक विजलेंस से रिपोर्ट मिली कि यहां बहुजन समाज पार्टी जीत रही है आपको एक अधेला वोट नहीं मिलना है आप बिल्कुल साफ हो गए हो और ने दलों की तो की था और इतने अच्छे मतस निर्दल में जो लोग यहां बहुत दिनों से अपनी राजनीद करते थे आज 7-8 साल पहले की बात है और मैं इतना सक्षम वोट पाया वही धनब और वाहुबल जिस तरह से छोटी नगरपालिका में बांट करके लोगों ने वोट लिया है वह कि एक जन पतनी की खोज नहीं कर पा रहा है चुनाओ के लिए तो बस इससे जादा मैं क्या कहूंगा नहीं में जिला पंचायत का चुनाओ मैं लड़ा था लेकिन वो एक्सिडेंटल हुआ हमारी पतनी उसमें प्रत्यासी थी वो प्रत चुनाओ नहीं लड़ा गया था वो सुल्तान पुर से जुली रोजाना वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करें और नीचे दिये गए बिल आइकन को अवस्त दवाएं वीडियो सबसे पहले देखने के लिए धन्यवाद